नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। आओ बच्चों, हम आज का पाठ शुरू करें। हमारा आज का पाठ कक्षा दस की भूगोल की पुस्तक का पाठ नंबर पाँच, खनिज तथा ऊर्जा संसाधन है। तो बच्चों, आपको पाठ के नाम में दिख रहा है खनिज और ऊर्जा। हम इन दो संसाधनों के बारे में इस पाठ में पढ़ेंगे। तो हम शुरू करते हैं खनिज संसाधन से। तो बच्चों, हमारा जो भाग एक है, हम इसमें खनिज संसाधनों के बारे में ही आपको जानकारी देंगे। बच्चों, खनिज किसे कहते हैं इसके बारे में हम जानेंगे, पर उससे पहले बच्चों, हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इन खनिजों का या धातुओं का उपयोग करते हैं। बच्चों, आपके घर में छोटी से छोटी सुई हो, मशीन हो, फ्रिज हो, टीवी हो, चाहे आप कार में बैठो, रेल में बैठो, हर जगह हम खनिजों का प्रयोग करते हैं। तो बच्चों, आपको पता है खनिजों का उपयोग हम खाने में भी करते हैं। हमारा नमक जो है वो खनिज है, और जो आप दंत मंजन करते हो, अपने दांतों को साफ करते हो, उसमें भी कई तरह के खनिज हैं। और जो आपका टूथब्रश होता है और जो पेस्ट की ट्यूब होती है वो प्लास्टिक की बनी होती है, और आपको पता है प्लास्टिक भी पेट्रोलियम खनिज से ही बना होता है। तो आओ बच्चों, हम इस पाठ में इन सब चीज़ों के बारे में जानने का प्रयत्न करें। तो बच्चों, सबसे पहले हम बात करेंगे खनिज किसे कहते हैं। जैसा आप देख सकते हो बच्चों, खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना है। बच्चों, ये जो खनिज होते हैं हमें, ये हमें प्राकृतिक रूप से मिलते हैं। जैसे आप अगर इस चित्र को देखो, इस चित्र में मैंने पृथ्वी की आंतरिक संरचना बनाई है। आपने अपने बचपन की किताबों में पढ़ा होगा कि पृथ्वी की तीन परतें होती हैं। पहली परत होती है हमारी भूपर्पटी, दूसरी मेंटल और बिल्कुल बीच में क्रोड। तो बच्चों, जितने भी खनिज हैं हमें, ये भूपर्पटी पे ही मिलते हैं। इनमें ही हमें चट्टानें मिलती हैं, शैल मिलते हैं, और उन चट्टानों और शैलों को शोधा जाता है और उसमें से खनिज निकाले जाते हैं। तो आओ बच्चों, शुरू करें हम अपना पाठ। बच्चों, आप चट्टानों के विषय में पहले ही पढ़ चुके हैं। चट्टानें खनिजों के समरूप तत्वों के यौगिक हैं। कुछ चट्टानें जैसे चूना पत्थर केवल एक ही खनिज से बनी हैं, लेकिन अधिकतर चट्टानें विभिन्न अनुपातों के अनेक खनिजों का योग है। यद्यपि 2000 से अधिक खनिजों की पहचान की जा चुकी है, लेकिन अधिकतर चट्टानों में केवल कुछ ही खनिजों की बहुतायत है। एक खनिज विशेष जो निश्चित तत्वों का योग है, उन तत्वों का निर्माण उस समय के भौतिक व रासायनिक परिस्थितियों का परिणाम है। इसके फलस्वरूप ही खनिजों के विविध रंग, कठोरता, चमक, घनत्व तथा विविध क्रिस्टल पाए जाते हैं।
भूवैज्ञानिक इन्हीं विशेषताओं के आधार पर खनिजों का वर्गीकरण करते हैं। सामान्य व वाणिज्यिक उद्देश्य हेतु खनिज निम्न प्रकार से वर्गीकृत किए जाते हैं। तो बच्चों, आओ अब हम जानें खनिजों का वर्गीकरण। बच्चों, खनिजों को विभिन्न भागों में बांटा गया है। जैसे आप यहाँ देखें, खनिजों का वर्गीकरण सबसे पहले धात्विक और अधात्विक और तीसरा है ऊर्जा खनिज। अभी हम इसकी बात नहीं करेंगे, अब हम बात करेंगे धात्विक और अधात्विक की। तो बच्चों, धात्विक खनिज मतलब जो धातु के होते हैं, जिनमें धातु पाई जाती है, और इसमें भी इनको दो भागों में बांटा गया है, लोह धातु, अलोह धातु। लोह धातु का मतलब जिसमें लोहे के अंश होते हैं, जैसे लोह अयस्क, मैग्नीज। और अलोह धातु मतलब जिसमें लोहे के अंश नहीं होते हैं, जिसमें तांबा और सीसा इसका उदाहरण है। अब हम बात करते हैं बहुमूल्य खनिज की। बहुमूल्य खनिज मतलब जो कीमती होते हैं, जिनका मूल्य बहुत ही अधिक होता है। इसमें आते हैं हमारा सोना, चांदी। तो बच्चों, अब है अधात्विक। अधात्विक मतलब जिसमें धातु की मात्रा नहीं होती है, जैसे अभ्रक, नमक, चूना पत्थर। अब हमारी बारी आती है ऊर्जा खनिज की। ऊर्जा खनिज में जिनसे हमें ऊर्जा मिलती है या हमारी मशीनें चलती हैं, हमारी मोटरें, गाड़ियाँ चलती हैं, इसमें है कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। तो बच्चों, इनके बारे में हम विस्तार से जानकारी लेंगे। खनिजों की उपलब्धता। खनिज कहाँ पाए जाते हैं? सामान्यतः खनिज अयस्कों में पाए जाते हैं। किसी भी खनिज में अन्य अवयवों या तत्वों के मिश्रण या संचयन हेतु अयस्क शब्द का प्रयोग किया जाता है। खनन का आर्थिक महत्व तभी है जब अयस्क में खनिजों का संचयन पर्याप्त मात्रा में हो। खनिजों के खनन की सुविधा इनके निर्माण व संरचना पर निर्भर है। खनन सुविधा इसके मूल्य को निर्धारित करती है। अतः हमारे लिए मुख्य शैल समूहों को समझना अत्यंत आवश्यक है जिनमें ये खनिज पाए जाते हैं। खनिज प्रायः निम्न शैल समूह में प्राप्त होते हैं। पहला, आग्नेय या कायांतरित चट्टानों में खनिज दरारों, जोड़ों, भ्रंशों व विदरों में मिलते हैं। छोटे जमाव शिराओं के रूप में और बृहत जमाव परत के रूप में पाए जाते हैं। ये तरल अथवा गैसीय अवस्था में दरारों के सहारे भूपृष्ठ की ओर धकेले जाते हैं। ऊपर आते हुए ये ठंडे होकर जम जाते हैं। मुख्य धात्विक खनिज जैसे जस्ता, तांबा, जिंक और सीसा आदि इसी तरह शिराओं व जमावों के रूप में प्राप्त होते हैं।
दूसरा है अवसादी चट्टानों में। अवसादी चट्टानों के अनेक खनिज संस्तरों या परतों में पाए जाते हैं। इनका निर्माण क्षैतिज परतों में निक्षेपण, संचयन व जमाव का परिणाम है। कोयला तथा कुछ अन्य प्रकार के लौह अयस्कों का निर्माण लंबी अवधि तक अत्यधिक ऊष्मा व दबाव का परिणाम है। अवसादी चट्टानों में दूसरी श्रेणी के खनिजों में जिप्सम, पोटाश, नमक व सोडियम सम्मिलित है। इनका निर्माण विशेषकर शुष्क प्रदेशों में वाष्पीकरण के फलस्वरूप होता है। तीसरा, खनिजों के निर्माण की एक अन्य विधि धरातलीय चट्टानों का अपघटन है। चट्टानों के घुलनशील तत्वों के अपरदन के पश्चात अयस्क वाली अवशिष्ट चट्टानें रह जाती हैं। बॉक्साइट का निर्माण इसी प्रकार होता है। चौथा, पहाड़ियों के आधार तथा घाटी तल की रेत में जलोढ़ जमाव के रूप में भी कुछ खनिज पाए जाते हैं। ये निक्षेप निक्षेप के नाम से जाने जाते हैं।
प्लेसर।
इनमें प्रायः ऐसे खनिज होते हैं जो जल द्वारा घर्षित नहीं होते। इन खनिजों में सोना, चांदी, टिन व प्रमुख है।
प्लेटिनम।
पांचवा, महासागरीय जल में भी विशाल मात्रा में खनिज पाए जाते हैं, लेकिन इनमें से अधिकांश के व्यापक रूप से विसरित होने के कारण इनकी आर्थिक सार्थकता कम है। फिर भी सामान्य नमक, मैग्नीशियम, ब्रोमाइन ज़्यादातर समुद्री जल से ही प्रगृहीत होते हैं। महासागरीय तली में मैग्नीज ग्रंथिकाओं में धनी है। बच्चों, आओ मैं आपको एक रोचक तथ्य बताऊं। रैट होल खनन, क्या आप जानते हो भारत में अधिकांश खनिज राष्ट्रीयकृत हैं और इनका निष्कर्षण सरकारी अनुमति के पश्चात ही संभव है। किंतु उत्तर पूर्वी भारत के अधिकांश जनजातीय क्षेत्रों में खनिजों का स्वामित्व व्यक्तिगत व समुदाय को प्राप्त है। मेघालय में कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर व डोलोमाइट के विशाल निक्षेप पाए जाते हैं। जोवाई व चेरापूंजी में कोयले का खनन परिवार के सदस्यों द्वारा एक लंबी संकीर्ण सुरंग के रूप में किया जाता है, जिसे रैट होल खनन कहते हैं। आपने देखा होगा चूहा भी कई बार जो है होल करता है, उसी तरह से ये खनन भी एक लंबी संकीर्ण सुरंग के रूप में किया जाता है, इसीलिए इसका नाम रैट होल खनन पड़ा। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इन क्रियाकलापों को अवैध घोषित किया है और सलाह दी है कि इसे तुरंत रोक दिया जाना चाहिए। आओ बच्चों, मैं आपको आगे बताऊं।
भारत अच्छे और विविध प्रकार के खनिज संसाधनों में सौभाग्यशाली है, यद्यपि इनका वितरण असमान है। ज़्यादातर खनिज प्रायद्वीपीय चट्टानों में कोयले, धात्विक खनिज, अभ्रक व अन्य अनेक अधात्विक खनिजों के अधिकांश भंडार संचित हैं। प्रायद्वीप के पश्चिमी और पूर्वी पार्श्वों पर गुजरात और असम की तलचटी चट्टानों में अधिकांश खनिज तेल निक्षेप पाए जाते हैं। प्रायद्वीपीय शैल क्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलौह खनिज पाए जाते हैं। उत्तरी भारत के विस्तृत जलोढ़ मैदान आर्थिक महत्व के खनिजों से लगभग विहीन है। आइए अब हम भारत के कुछ प्रमुख खनिजों के वितरण का अध्ययन करें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लौह खनिज की। लौह खनिज धात्विक खनिजों के कुल उत्पादन मूल्य के तीन चौथाई भाग का योगदान करते हैं। ये धातु शोधन उद्योगों के विकास को मजबूत आधार प्रदान करते हैं। लौह खनिज में सबसे पहले हम जिस खनिज का अध्ययन करेंगे है वो है लौह अयस्क, जिसे अंग्रेजी में आयरन ओर भी कहते हैं। लौह अयस्क एक आधारभूत खनिज है तथा औद्योगिक विकास की रीढ़ है। भारत में लौह अयस्क के विपुल संसाधन विद्यमान है। भारत उच्च कोटि के लौहांश युक्त लौह अयस्क से धनी है। मैग्नेटाइट सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क है, जिसमें 70 प्रतिशत लौहांश पाया जाता है। इसमें सर्वश्रेष्ठ चुंबकीय गुण होते हैं, जो विद्युत उद्योगों में विशेष रूप से उपयोगी है। दूसरा लोहे अयस्क का प्रकार है हेमेटाइट। हेमेटाइट सर्वाधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक लौह अयस्क है, जिसका अधिकतम मात्रा में उपभोग हुआ है, किंतु इसमें लौहांश की मात्रा मैग्नेटाइट की अपेक्षा थोड़ी सी कम होती है। इसमें लौहांश 50 से 60 प्रतिशत तक पाया जाता है। भारत में लौह अयस्क की पेटियां। बच्चों, अब हम जानेंगे कि भारत में लौह अयस्क किन किन क्षेत्रों में पाया जाता है। पेटियां मतलब जो क्षेत्र हैं। सबसे पहले ओडिशा झारखंड पेटी। ओडिशा में उच्च कोटि का हेमेटाइट किस्म का लौह अयस्क मयूरभंज व केंदुझर जिलों में बादाम पहाड़ खदानों से निकाला जाता है। इसी से सन्निध झारखंड के सिंहभूम जिले में गुआ तथा नोआमुंडी से हेमेटाइट अयस्क का खनन किया जाता है। दूसरी पेटी है दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी। ये पेटी महाराष्ट्र व छत्तीसगढ़ राज्यों के अंतर्गत पाई जाती है। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में बेलाडीला पहाड़ी श्रृंखलाओं में अति उत्तम कोटि का हेमेटाइट पाया जाता है, जिसमें इस गुणवत्ता के लोह के चौदह जमाव मिलते हैं।
इन खदानों का लौह अयस्क विशाखापट्टनम पतन से जापान तथा दक्षिणी कोरिया को निर्यात किया जाता है। तीसरी पेटी है बल्लारी, चित्रदुर्ग, चिकमंगलुरु, तुमकुरु पेटी। कर्नाटक की इस पेटी में लौह अयस्क की बृहत राशि संचित है। कर्नाटक के पश्चिमी घाट में अवस्थित कुद्रेमुख की खानें शत प्रतिशत निर्यात इकाई है। कुद्रेमुख निक्षेप संसार के सबसे बड़े निक्षेपों में से एक माना जाता है। लौह अयस्क करदम रूप में पाइपलाइनों द्वारा मंगलुरु के निकट एक पतन पर भेजा जाता है। अगली पेटी है महाराष्ट्र गोवा पेटी। ये पेटी गोवा तथा महाराष्ट्र राज्य के रत्नागिरी ज़िले में स्थित है। यद्यपि यहाँ का लोहा उत्तम प्रकार का नहीं है, तथापि इसकी दक्षता से दोहन किया जाता है। मरमागाओ पतन से इसका निर्यात किया जाता है। आओ बच्चों, हम जरा इस चित्र को देखें। चित्र पाँच पॉइंट दो, इसमें लौह अयस्क उत्पादन में राज्यों का अंश दिखाया गया है। आप देख सकते हो बच्चों, यहाँ पर आपको एक वृत्तारेख दिख रहा है और आप देख सकते हो ओडिशा का सबसे अधिक प्रतिशत आपको इसमें दिख रहा है। उसके बाद आपका छत्तीसगढ़, कर्नाटक, झारखंड व अन्य राज्य आते हैं। तो बच्चों, आप देख सकते हो इस वृत्तारेख में सबसे अधिक ओडिशा में है बावन प्रतिशत, फिर छत्तीसगढ़ में सोलह प्रतिशत, कर्नाटक में चौदह प्रतिशत, झारखंड में ग्यारह प्रतिशत। इस चित्र को देख के आपको पता चला कि सबसे ज़्यादा लौह अयस्क जो है ओडिशा से निकलता है। आओ बच्चों, हम अपना अगला खनिज देखें। अगला है मैग्नीज। मैग्नीज मुख्य रूप से इस्पात के विनिर्माण में प्रयोग किया जाता है। एक टन इस्पात बनाने में लगभग 10 किलोग्राम मैग्नीज की आवश्यकता होती है। इसका उपयोग ब्लीचिंग पाउडर, कीटनाशक दवाएँ व पेंट बनाने में किया जाता है। बच्चों, चित्र 5.4 देखें, यहाँ भी एक वृत्तारेख आपको दिखाई दे रहा है। इसमें आपको मैग्नीज उत्पादन में राज्यों का अंश प्रतिशत में दर्शाया गया है 2016-17 के हिसाब से। तो बच्चों, यहाँ देखो आप, सबसे अधिक मध्य प्रदेश 27 प्रतिशत, उसके बाद बारी है महाराष्ट्र 25 प्रतिशत, फिर ओडिशा 25 प्रतिशत, कर्नाटक 11 प्रतिशत, आंध्र प्रदेश 10 प्रतिशत, अन्य में 2 प्रतिशत। आओ बच्चों, अब हम इस मानचित्र को देखें। मानचित्र में आपको महत्वपूर्ण खनिजों का वितरण दर्शाया गया है। अभी हमने मैग्नीज और लौह अयस्क की बात की थी, तो आप देख सकते हो लौह अयस्क के लिए जो चिन्ह उपयोग किया गया है वो है हमारा त्रिकोण का, और मैग्नीज के लिए आपको दिख रहा है एक फूल जैसा आकृति। तो बच्चों, आप देख सकते हो मानचित्र में हमारा जो लौह अयस्क क्षेत्र है उसमें आपको दिख रहा है छोटा नागपुर का पठार के आसपास का क्षेत्र और दक्षिण में भी हमारा जो गोवा और महाराष्ट्र के आसपास का क्षेत्र और कर्नाटक के आसपास का क्षेत्र लौह अयस्क क्षेत्र दर्शाए गए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं लौह अयस्क खाने की। जो खाने हैं जहाँ से लौह अयस्क निकाला जाता है वो आप देख सकते हो, त्रिकोण आकृति, मयूरभंज, केंदुझर, गोवा, दुर्ग, चंद्रपुर, बेलाडीला, बल्लारी, चित्रदुर्ग, कुद्रेमुख, चिकमंगलूर, रत्नागिरी, गोवा, तुमकुरु। इस तरह से हम इस मानचित्र में अपने खनिजों का वितरण देख सकते हैं। तो बच्चों, अब मानचित्र में हम देखेंगे मैग्नीज वाले क्षेत्र। मैग्नीज का जो चिन्ह है आप उसे देखें, सुंदरगढ़, केंदुझर, नागपुर, बालाघाट, गोवा, शिवमोगा। इस तरह से आपको मानचित्र में क्षेत्र दिखाई दे रहे हैं। अब हम बच्चों आगे बढ़ते हैं और अपने अगले खनिज पर आते हैं। अगला खनिज है हमारा अलोह खनिज। अभी मैंने आपको लौह खनिज के बारे में बताया, अब हम अलोह खनिज के बारे में जानेंगे। मैंने आपको बताया था अलोह मतलब जिसमें खनिजों में लोहे का अंश नहीं होता है। तो भारत में अलोह खनिजों के संचित राशि व उत्पादन अधिक संतोषजनक नहीं है।
यद्यपि ये खनिज जिनमें तांबा, सोना, बॉक्साइट और सीसा आते हैं, धातु शोधन, इंजीनियरिंग व विद्युत उद्योगों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
तांबा, भारत में तांबे के भंडार व उत्पादन क्रांतिक रूप से न्यून है।
घातवधर्य।
तन्य और ताप सुचालक होने के कारण तांबे का उपयोग मुख्यतः बिजली के तार बनाने, इलेक्ट्रॉनिक्स और रसायन उद्योगों में किया जाता है। मध्य प्रदेश की बालाघाट खदानें देश का लगभग बावन प्रतिशत तांबा उत्पन्न करती हैं। झारखंड का सिंहभूम जिला भी तांबे का मुख्य उत्पादक है। राजस्थान की खेतड़ी खदानें भी तांबे के लिए प्रसिद्ध है। अगला है हमारा बॉक्साइट। यद्यपि अनेक अयस्कों में एल्यूमीनियम पाया जाता है, परंतु सबसे अधिक एल्यूमीनियम क्ले जैसे दिखने वाले पदार्थ बॉक्साइट से ही प्राप्त किया जाता है। बॉक्साइट निक्षेपों की रचना एल्यूमीनियम सिलिकेटों से समृद्ध व्यापक भिन्नता वाली चट्टानों के विघटन से होती है। एल्यूमीनियम एक महत्वपूर्ण धातु है क्योंकि यह लोहे जैसी शक्ति के साथ-साथ अत्यधिक हल्का एवं सुचालक भी होता है। इसमें अत्यधिक घातवधर्यता भी पाई जाती है। भारत में बॉक्साइट के निक्षेप मुख्यतः अमरकंटक पठार,
मैकाल पहाड़ियों।
पारादीप जो ओडिशा में है। उसके बाद विशाखापट्टनम पतन आपको दिख रहा है और हमारे पश्चिमी घाट की तरफ मार्मगोवा पतन और मंगलुरु पतन। तो ये हमारे चार पतन हैं जिनसे लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। तो बच्चों, इस मानचित्र को आपने अच्छे से समझ लिया है। बच्चों, आपको मैं एक रोचक तथ्य बताती हूँ। एल्यूमीनियम की खोज के बाद सम्राट नेपोलियन तृतीय अपने कपड़ों पर एल्यूमीनियम से बने हुक व बटन पहनता था तथा अपने खास मेहमानों को एल्यूमीनियम से बने बर्तनों में भोजन कराता तथा आम मेहमानों को सोने व चांदी के बर्तन में भोजन परोसा जाता। इस घटना के 30 वर्ष बाद पेरिस में भिखारियों के पास एल्यूमीनियम के बर्तन एक आम बात थी। तो बच्चों, कैसा लगा इस घटना को जानकर कि एल्यूमीनियम इतना सस्ता हो गया कि भिखारियों के पास भी आ गया, जिसे सम्राट नेपोलियन बहुत ही मूल्यवान समझता था। तो बच्चों, आओ अब हम आगे बढ़ें और हमारे अधात्विक खनिजों की बात करें। अधात्विक खनिज मैंने आपको बताया,
जिनमें धातु नहीं पाया जाता है।
इसमें सबसे पहले आता है अभ्रक। अभ्रक एक ऐसा खनिज है जो प्लेटों अथवा पत्रण क्रम में पाया जाता है। इसका चादरों में विपाटन आसानी से हो सकता है। ये परतें इतनी महीन हो सकती हैं कि इसकी एक हज़ार परतें कुछ सेंटीमीटर ऊंचाई में समाहित हो सकती हैं। अभ्रक पारदर्शी, काले, हरे, लाल, पीले अथवा भूरे रंग का हो सकता है। इसकी सर्वोच्च परावैद्युत शक्ति, ऊर्जा ह्रास का निम्न गुणांक, विसंवाहन के गुण, उच्च वोल्टेज की प्रतिरोधिता के कारण अभ्रक विद्युत व इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में प्रयुक्त होने वाले अपरिहार्य खनिजों में से एक है।
अभ्रक के निक्षेप छोटा नागपुर पठार के उत्तरी पठारी किनारों पर पाए जाते हैं। बिहार झारखंड की कोडरमा, गया, हजारीबाग पेटी अग्रणी उत्पादक है। राजस्थान के मुख्य अभ्रक उत्पादक क्षेत्र अजमेर के आसपास हैं। आंध्र प्रदेश की नेल्लोर अभ्रक पेटी भी देश की महत्वपूर्ण उत्पादक पेटी है। आओ बच्चों, अब हम बात करते हैं चट्टानी खनिजों की, जिसमें चूना पत्थर का हम यहाँ विवरण आपको दे रहे हैं। चूना पत्थर कैल्शियम या कैल्शियम कार्बोनेट तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों में पाया जाता है। ये अधिकांशतः अवसादित चट्टानों में पाया जाता है। चूना पत्थर सीमेंट उद्योग का एक आधारभूत कच्चा माल होता है और लोह प्रगलन की भट्टियों में ये अनिवार्य है। आओ बच्चों, मैं आपको चित्र 5.8 दिखाऊं। इसमें चूना पत्थर उत्पादन में राज्यों का अंश प्रतिशत में दर्शाया गया है। आप यहाँ देख सकते हो, सबसे अधिक चूना पत्थर राजस्थान से निकलता है 21 प्रतिशत, उसके बाद मध्य प्रदेश 11 प्रतिशत, फिर आंध्र प्रदेश 11 प्रतिशत, छत्तीसगढ़ 10 प्रतिशत, कर्नाटक 10 प्रतिशत, गुजरात 8 प्रतिशत, तमिलनाडु 8 प्रतिशत, 8 प्रतिशत, अन्य 13 प्रतिशत।
तेलंगाना।
खनन को घातक उद्योग बनने से रोकने के लिए दृढ़ सुरक्षा विनियम और कानूनों का क्रियान्वयन अनिवार्य है।
पर्यावरणीय।
आओ बच्चों, अब हम बात करते हैं खनिजों का संरक्षण। बच्चों, आप सबको पता है, अगर हम खनिजों का इस तरह उपयोग करते रहे तो आने वाले कुछ सालों में खनिज हो जाएंगे और अगर खनिज हो गए, समाप्त हो गए, तो आगे का जीवन हमारे लिए बहुत ही मुश्किल भरा होगा।
खत्म। खत्म।
तो जिन खनिज संसाधनों के निर्माण व में लाखों वर्ष लगे हैं, हम उनका शीघ्रता से उपभोग कर रहे हैं।
सांद्रण।
खनिज निर्माण की प्रक्रियाएं इतनी धीमी हैं कि उनके वर्तमान उपभोग की दर की तुलना में उनके पुनर्भरण की दर अपरिमित रूप से थोड़ी है।
भूगर्भिक।
इसीलिए खनिज संसाधन सीमित तथा अनवीकरणीय योग्य है। समृद्ध खनिज निक्षेप हमारे देश की अत्यधिक मूल्यवान संपत्ति है, लेकिन ये अल्पजीवी है। अयस्कों के सतत उत्खनन से लागत बढ़ती है, क्योंकि खनिजों के उत्खनन की गहराई बढ़ने के साथ उनकी गुणवत्ता घटती जाती है। आपने खनिज संसाधनों को सुनियोजित एवं सतत पोषणीय ढंग से प्रयोग करने के लिए एक तालमेल युक्त प्रयास करना होगा। पहला, निम्न कोटि के अयस्कों का कम लागत पर प्रयोग करने के लिए उन्नत प्रौद्योगिकियों का सतत विकास करते रहना होगा। दूसरा, धातुओं का पुनःचक्रण, रद्दी धातुओं का प्रयोग तथा अन्य प्रतिस्थापनों का उपयोग भविष्य में हमारे खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय हैं। आओ बच्चों, मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूं। बच्चों, खनिज क्या है?
उत्तर, भूवैज्ञानिकों के अनुसार खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक है।
संरचना
खनिज प्रकृति के अनेकों रूप में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, बच्चों, रैट होल खनन किसे कहते हैं? उत्तर, एक लंबी संकीर्ण सुरंग के रूप में किए जाने वाला खनन रैट होल खनन कहलाता है। अगला प्रश्न,
भारत का कौन सा राज्य लौह अयस्क में प्रथम स्थान पर है?
ऑप्शन झारखंड, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, ओडिशा। सही उत्तर है ओडिशा। अगला प्रश्न,
मैंगनीज के उत्पादन में सर्वप्रथम भारत के किस राज्य का नाम आता है?
ऑप्शन आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। सही उत्तर है मध्य प्रदेश। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको हमारा भाग एक समझ आया होगा और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो बच्चों, अब हम मिलते हैं भाग दो में, वहाँ हम बात करेंगे ऊर्जा संसाधनों की। तब तक आप स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।